हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग सब बढ़िया होंगे। तो अब स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग क्या, विटामिन सी, Ascorbic एसिड जिसे बोलते हैं, यही वाटर सोल्यूबल विटामिन है, ठीक है। तो अभी तक हमने क्या पढ़ा, बी कॉम्प्लेक्स पढ़ रहे थे, B one, B two, B three, B six, B seven ऐसा पढ़ा था हम लोगों ने, ठीक है। फिर बी नाइन पढ़ा, अभी बी ट्वेल्व रह गया है। मतलब वो सारे विटामिन क्या थे आपके, वो सब वाटर सोल्यूबल थे। तो ये भी क्या आपका वाटर सोल्यूबल विटामिन है, विटामिन सी। आसान सा विटामिन है, इंपॉर्टेंट विटामिन है, और हम समझते हैं कि क्या काम करता है, कैसे काम करता है, क्या होता है एक्चुअली ये, ठीक है। चलो, तो ये भी आपका वाटर सोल्यूबल विटामिन है, और कहीं ना कहीं ये क्या है ना आपका destroyed easily by heat, heat alkali कुछ भी डालोगे डिस्ट्रॉय हो जाएगा। इसलिए जब हम खाने को पकाते हैं तो सेवेंटी परसेंट विटामिन सी जो सब्जियों में होता है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है, हमें मिल भी नहीं पाता है, ठीक है। इसलिए विटामिन सी का जो मैक्सिमम जो अच्छा सोर्स माना जाता है वो आप फ्रेश फ्रूट्स फ्रूट्स खाइए, ठीक है ना, सिट्रस वाले, है ना, आप खाइए क्या सबसे बढ़िया ऑरेंज, संतरा खाइए एक, कभी भी कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है ना। तो डिस्ट्रॉयड ईजिली बाय हीट, तो इसको अगर हीट अप्लाई करेंगे तो ये स्ट्रक्चर टूट जाता है, ख़राब हो जाता है। अगर आप स्ट्रक्चर की बात करें तो आपका क्या है, सिक्स कार्बन शुगर डेरिवेटिव है, कुछ भी नहीं बकवास, क्या Ascorbic एसिड इस टाइप से है, ठीक है ना। यही इसकी एक्टिव फॉर्म है, यस यही इसकी एक्टिव फॉर्म है। थोड़ा सा नए रूम में आया हूँ, थोड़ा सा आवाज़ गूंज रही है मेरी, पता नहीं कैसी आवाज़ जा रही होगी, चलो देख लूँगा बाद में, है ना। तो मैं क्या बोल रहा हूँ आपसे, ये आपको क्या है, ये आपकी एक्टिव फॉर्म और जो हम खा रहे हैं वो सेम है एक तरीके से। हमने देखा था ना विटामिन बी में कि हम थाइमिन अलग है, थाइमिन की एक्टिव फॉर्म थाइमिन पायरोफॉस्फेट, ऐसी हमने हर चीज़ की देखी थी, एक्टिव फॉर्म अलग अलग थी, ठीक है। बट यहाँ पे आपकी एक्टिव फॉर्म सेम ही है, ठीक है। अब इसका सिंथेसिस देखते हैं कि बॉडी के अंदर बन पाता है क्या। मेरा आंसर होगा नहीं। हम लोगों में, प्राइमेट्स में, बड़े हायर प्राइमेट्स है ना, गोइनिया पिग में, बैट्स में, इन स्पीसीज में क्या होता है, नहीं बन पाता है। क्यों? क्योंकि उनके पास वो जीन नहीं है, जीन नहीं है जो वो एंजाइम बना पाए। जीन ही तो बनाता है एंजाइम यार। जीन क्या है, डीएनए है, डीएनए है, ठीक है। डीएनए के ऊपर इंफॉर्मेशन है, उसे हम जीन बोलते हैं, ठीक है, जीन बोलते हैं। और वही क्या बनाता है आगे चल के, प्रोटीन, और प्रोटीन ही क्या होता है, एंजाइम। तो हमारे पास हमारी बॉडी के अंदर वो एंजाइम ही नहीं है, एंजाइम ही नहीं है जो विटामिन सी बना सके, है ना, विटामिन सी बना सके। और वो एंजाइम क्यों नहीं है, क्योंकि जीन नहीं है, क्योंकि जीन नहीं है, ठीक है। और कौन सा एंजाइम, एल ग्लूकोनोलेक्टोन ऑक्सीडेज, ठीक है। तो सिंपल सी बात है यार, बाकी लोगों में बन जाता होगा, हो जाता होगा, लेकिन इन लोगों में, इन लोगों में नहीं बन पाता बिकॉज ऑफ उनके अंदर वो एंजाइम नहीं है, है ना। और एंजाइम क्यों नहीं, बिकॉज वो जीन ही नहीं है उनके पास, ठीक है। सोर्स की बात करें यार, आपके सिट्रस फ्रूट है ना, लेमन, टमाटोज़, पोटैटोज़ है ना, पालक वगैरह जो भी है आपका, आंवला, गुआवा, ऑरेंज। सिंपल सी बात है, पता है हमको यार, खट्टी चीज़ खाते हैं विटामिन सी। अब तो कोविड के बाद से तो यार हर चीज़ पे हमने विटामिन सी लिख दिया एक तरीके से, बिकॉज हम देखेंगे विटामिन सी कहीं ना कहीं इम्यूनिटी में है ना, जो आपकी डब्ल्यू बी सी होती है उनकी फैगोसाइटोसिस को भी इंड्यूस करता है, ठीक है।
तो विटामिन सी, ठीक है, तो इसकी आर डी ए कितनी है, साठ से सत्तर मिलीग्राम पर डे, है ना, मिलीग्राम पर डे इतनी हो गई। अब यहाँ पे क्या है आपका इंटेक क्या होगा, बढ़ जाता है कब, प्रेगनेंसी और लैक्टेशन, वुमेन वुमन में अगर वुमन प्रेग्नेंट है और लैक्टेट में है तो उस टाइम पे क्या होगा, थोड़ा सा अमाउंट बढ़ जाता है। देखा था हमने यूजली सारे के सारे आपके जो विटामिन थे उनका अमाउंट बढ़ता था बिकॉज बॉडी की नीड बढ़ती थी उस टाइम पे, ठीक है। तो बहुत बेसिक सा यार एक पहला पेज था, हमने समझा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्या है कि हमारी बॉडी में हमने विटामिन सी खा लिया, हमारी बॉडी के अंदर Ascorbic एसिड पहुँच गया है। अब बाहर बाहर कैसे निकलेगा, है ना, वाटर सोल्यूबल बाहर कैसे निकलेगा, वाटर सोल्यूबल है समझ में आता है कि यूरिन से निकलेगा, ठीक है, बट कैसे निकलेगा, पहले उससे हमने हाइड्रोजन हटाए, है ना, यहाँ से हटाए हाइड्रोजन, दिख रहे हैं ये, ठीक है, क्या बन गया ये, डी हाइड्रो Ascorbic एसिड, है ना, और उससे मैंने क्या बनाया, ऑक्सैलिक एसिड, और ये आपका यूरिन से बाहर निकल जाएगा। तो यूरिन के अंदर जो ऑक्सैलिक एसिड आता है वो कहीं ना कहीं यहीं से मेजोरिटी आ रहा होता है, और थोड़ा बहुत ग्लाइसिन से भी आता है, ग्लाइसिन से भी आता, थोड़ा बहुत ग्लाइसिन से भी आता है, ठीक है। तो ये हो गया। अब इसके फंक्शन, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है फंक्शन, कि कैसे वो काम करेगा, ठीक है ना, क्या काम करता है। तो पहले कुछ फंक्शन मेरा ध्यान होगा कि ये किसी भी चीज़ में ना OH लगाता है, हर किसी में नहीं, बट हाँ कुछ होते हैं जिसमें ये OH लगाएगा, हाइड्रोक्सिलेशन करेगा, कोई कोई चीज़ है उसमें OH लगा दिया, कोई चीज़ उसमें OH लगा दिया, ठीक है। और दूसरा क्या है, ये एंटीऑक्सीडेंट है, इसकी बात भी करेंगे। तो मेजरली हमको ये दो हेडिंग याद होनी चाहिए मोटा मोटा, फिर उसके अंदर हम उसके सब टाइप ढूंढ लेंगे। तो दो, आपसे कोई पूछेगा विटामिन सी क्या करता है, आप बोलोगे विटामिन सी का मेन काम तो इस तरीके से एंटीऑक्सीडेंट है, है ना, और साथ ही वो हाइड्रोक्सिलेशन OH ग्रुप लगाता है, ठीक है। अब वो आपसे पूछेगा हाइड्रोक्सिलेशन एग्जाम्पल बताओ कहाँ कहाँ पे, तो वो अब हम पढ़ लेते हैं, वो अब हम पढ़ लेते हैं, ठीक है। चलो जैसे कि यार प्रोलिन अमीनो एसिड है, लाइसिन अमीनो एसिड है, ठीक है, इसमें क्या होगा, क्या बना दिया, हाइड्रोक्सी प्रोलिन हाइड्रोक्सी लाइसिन। तो ये कौन करवा रहा है, कौन हेल्प कर रहा है, एंजाइम होगा no doubt, but help in the presence of vitamin C, vitamin C. और कहीं ना कहीं यार जो आपकी बनी है ना हाइड्रोक्सी प्रोलिन हाइड्रोक्सी लाइसिन, ये आपके कोलेजन होता है, कोलेजन है ना, कोलेजन में क्रॉस लिंकिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब ये मान लो कोलेजन है, ठीक है, उसकी आपस में क्रॉस लिंकिंग हो सके, ठीक है, तो वो कौन करा रहा है, हाइड्रोक्सी प्रोलिन हाइड्रोक्सी लाइसिन, ठीक है। तो यहाँ पे क्रॉस लिंकिंग हो जिससे कि स्ट्रेंथ, टेंसाइल स्ट्रेंथ, ठीक है, मान लो चोट लग गई किसी के, तो वहाँ पे भी यार आपका एक क्रॉसिंग होती है ना, तो वाउंड हीलिंग में हेल्प करता है। बोन के अंदर भी यार पूरा एकदम ऑस्टियोब्लास्ट पूरा नेटवर्क है, है ना, मतलब कि तरीके आप बोल सकते हो बोन बनाने में भी हेल्प करता है विटामिन सी। तो विटामिन सी मैंने आपको सिर्फ इतना बताया, विटामिन सी क्रॉस लिंकिंग कराता है, क्रॉस लिंकिंग कराता है, जिस वजह से कोलेजन के अंदर क्या आती है, स्ट्रेंथ आती है। आप मुझे बताओ ये वाला ठीक है कोलेजन, ये स्ट्रेंथ होगी ज़्यादा, या इसमें जिसमें क्रॉस लिंकिंग है, आपस में जुड़े हुए हैं इस तरीके से क्रॉस लिंकिंग, आप बोलोगे ये वाला ज़्यादा बेस्ट है, ठीक है, यहाँ से लीकेज नहीं होगा। तो पहली बात समझ में आ गया कि आपके जो विटामिन सी है वो हाइड्रोक्सिलेशन करता है किस किस का, प्रोलीन एंड लाइसिन, जो कि किसके अंदर, कोलेजन के अंदर आपका क्रॉस लिंकिंग में हेल्प करते हैं, जिससे कि कोलेजन के अंदर स्ट्रेंथ आती है, ठीक है, जो बहुत जगह हेल्प करती है वाउंड हीलिंग, बोन, और अगर क्रॉस लिंकिंग है ना तो हमारी ब्लड वेसल वगैरह में से कोई भी ब्लड लीक नहीं करेगा, है ना, लिंकिंग है, स्ट्रेंथ है, ठीक है। और कहीं पढ़ा है हमने, देखो आपको मैंने ट्रिप्टोफान में पढ़ाया था मेटाबॉलिज्म में, ठीक है, कि ट्रिप्टोफान में क्या लग गया, हाइड्रोक्सी ग्रुप लग गया, और फिर वो वहाँ जाके जाके क्या बन जाता है, सीरोटोनिन, ठीक है। तो ये जो पहला स्टेप है ये भी कौन करा रहा है आपका, विटामिन सी की प्रेजेंस में हो रहा है, ठीक है। तो आपको ये हल्का सा याद तो विटामिन में क्या होता है, मैं आपको यहाँ पे ट्रिप्टोफान थोड़ा ना पढ़ा सकता हूँ, है ना, या आपको कहीं ना कहीं पहले पढ़ रखा होगा। अब मुझे बताना है कि विटामिन सी सी कहाँ पे आया होगा, ठीक है। पता नहीं मैं आज कैसे बोल रहा हूँ क्योंकि आवाज़ थोड़ी गूंज रही है मेरे कमरे में, ठीक है। हम्म, चलो और समझते हैं, और समझते हैं। जैसे कि टायरोसिन का मेटाबॉलिज्म में आपने पढ़ा होगा पैरा हाइड्रोक्सी फिनाइल पायरुवेट से क्या बन रहा है, होमोजेंटिस्टेट। यहाँ पे भी ओ एच ग्रुप लगता है एक, है ना, नहीं दिख रहा, नाम में नहीं दिख रहा है ना, कहीं भी हाइड्रोक्सी नहीं दिख रहा, लेकिन हम समझेंगे ओ एच लगता होगा। स्ट्रक्चर खोल के देखेंगे ना इसका होमोजेंटिस्टेट का, तो ओ एच लग रहा होगा, तो वो कौन लगा रहा है, विटामिन सी लगा रहा है, ठीक है। अब आयरन मेटाबॉलिज्म में देखते हैं, अगर मैं बोलूँ कि आयरन को हम एब्जॉर्ब किस फॉर्म में करते हैं, आप बोलोगे फेरस फॉर्म में करते हैं, फेरिक फॉर्म में नहीं करते हैं। तो जो फेरिक है इसको फेरस करने में कौन हेल्प कर रहा है, कौन कर रहा है, विटामिन सी। अगर अब मैं सिंपल बोलूँ आपसे, सोचो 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 सोचो, विटामिन सी क्या है, एंटी ऑक्सीडेंट, यानी कि दूसरे का क्या कर देगा वो, दूसरे को रिड्यूस करेगा, दूसरी चीज़ को रिड्यूस करेगा। भाई अगर मैं ये बोल दूं कि कोई चीज़ एंटीऑक्सीडेंट है, या फिर ये बोल दूं कि वो रिड्यूसिंग एजेंट है, कि दूसरे का रिडक्शन, बात तो एक ही है, बात तो एक ही है ना कि एंटीऑक्सीडेंट कि वो ऑक्सीडेशन का विरोध करेगा कि मैं इसका ऑक्सीडेशन नहीं होने दूंगा, या फिर मैं ऐसे बोल दूं कि ये एक रिड्यूसिंग एजेंट है, बात तो एक ही है। तो मुझे बताओ एफ ई प्लस थ्री से एफ ई प्लस टू में क्या हो रहा है, प्लस थ्री से प्लस टू जा रहे हो, रिडक्शन या ऑक्सीडेशन? आप बोलोगे ऑक्सीडेशन नंबर कम होता है तो रिडक्शन, हाँ रिडक्शन हो रहा है, तो विटामिन सी हेल्प करता है रिडक्शन करने में, ठीक है। मतलब कि एफ ई प्लस थ्री से एफ ई प्लस टू में करा और इसको हम एब्जॉर्ब कर सकते हैं आराम से, ठीक है। एच सी एल भी हेल्प करता है, बट अभी समझो F E plus two absorb हो गया, ठीक है। और ही और, और देखो ब्लड के अंदर वगैरह में हीमोग्लोबिन देखोगे, हीमोग्लोबिन के अंदर आयरन होता है, आयरन, अगर वो आयरन एफ ई प्लस थ्री में है तो मिथ हीमोग्लोबिन, खराब हीमोग्लोबिन, एक सेकेंड एक सेकेंड, हाँ खराब हीमोग्लोबिन, तो इसको भी सही कौन करता है आपका एफ ई प्लस टू में कौन लाता है, विटामिन सी, अगेन रिड्यूस करता है, ठीक है। तो आप एक बात और समझ गए कि विटामिन सी मेरा एंटीऑक्सीडेंट है या फिर क्या बोलूँ एक रिड्यूसिंग एजेंट है कि दूसरे का रिडक्शन कर देगा, रिड्यूसिंग एजेंट है। समझ में आ रहा है क्या, समझ में आ रहा है क्या? चलो चलो चलो, अब मैंने क्या बोला, ये आपके स्टेरॉइड सिंथेसिस में भी हेल्प करता है, ठीक है। कई स्टेप्स होते होंगे, आपके बाइल एसिड बनता है कोलेस्ट्रॉल से, हम पढ़ेंगे लिपिड के अंदर, वहाँ भी देखेंगे, ठीक है। अब मेन क्या है यहाँ पे देखो, मेन क्या है ये देखो, एक सेकेंड इसे कलर कर देता हूँ, ये देखो, it reduce oxidise vitamin E to, अब क्या लिखा है छोड़ो इसको, पहले यहाँ देखो विटामिन ई क्या होता है, विटामिन ई भी ऑक्सीड एंटीऑक्सीडेंट है, ठीक है। अब मान लो एक ये सेल है, एक ये सेल है, इसके ऊपर कोई आया कौन, ये आ रहा है मान लो फ्री रेडिकल, फ्री रेडिकल आ रहा है, ठीक है, ये आ रहा है इस सेल के ऊपर, और क्या कर देगा इसका ऑक्सीडेशन कर देगा। तो ये अच्छी बात नहीं है ना कि वो क्या होगा, मेम्ब्रेन जो होगी टूट जाएगी, ब्रेक हो जाएगी, उसकी जो है ना वो ख़राब हो जाएगी उसकी इंटीग्रिटी, ठीक है। तो ये फ्री रेडिकल क्या करेगा, इसका ऑक्सीडेशन करेगा, तो कौन रोकेगा इसको, विटामिन ई ने रोका कि भाई फ्री रेडिकल तुम इसके पास मत जाओ, तुम मेरे पास आओ, तुम इसको मत करो ऑक्सीडाइज, तुम मुझे कर दो ऑक्सीडाइज्ड, मैं शहीद हो जाऊंगा। विटामिन ई क्या हो गया, ऑक्सीडाइज हो गया। उसने अपने आप को बोला कोई बात नहीं मैं हो जाऊंगा, है ना, लेकिन किसी और को नहीं होने दूंगा, ठीक है। तो विटामिन ई क्या हो गया, खुद ऑक्सीडाइज हो गया, ठीक है, मतलब ऑक्सीडाइज हो गया। अब ये ख़राब हो गया, ये ख़राब हो गया, ठीक है। लेकिन अब अब आएगा picture vitamin C. Vitamin C बोलेगा कोई बात नहीं, तुमने अपना अपनी शहीदी दी थी, है ना, अपना सेक्रीफाइस दिया था, मैं तुमको वापस से रिड्यूस कर दूंगा, वापस से नॉर्मल कर दूंगा, वापस से मैं रिड्यूस कर दिया, लो भाई तुम वापस से नॉर्मल, वापस से फंक्शनल, जाओ जियो ज़िंदगी। समझ में आ रहा है क्या विटामिन सी क्या कर रहा है, विटामिन सी रिड्यूस कर रहा है किसको, जो विटामिन ई ऑक्सीडाइज्ड हो गया था किसी फ्री रेडिकल से, किसी भी चीज़ से, और वापस से क्या बन गया ये विटामिन ई, फंक्शनल वाला बन गया। समझ में आया क्या? आया तो बताना, नहीं आया तो भी बताना, तो तो ज़रूर बताना, नहीं आया तो मैं बता दूंगा फिर ढंग से, ठीक है। ये आपका cataract, atherosclerosis, coronary artery disease, again क्योंकि एंटीऑक्सीडेंट होता है तो इस सब चीज़ों से बचाता है, ठीक है। इम्यूनोलॉजिकल फंक्शन भी होते हैं बिकॉज ऑफ एंटीऑक्सीडेंट। आप देखोगे डब्ल्यू बी सी के अंदर होता है फैगोसाइटोसिस, तो वो भी इसको इंड्यूस कराता है, ठीक है ना। तो ये कुछ हो गया। अब अब एक मेन इंपॉर्टेंट यहाँ से आता है कि डिफिशियंसी मैनिफेस्ट, एक इंपॉर्टेंट है Scurvy, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या है Scurvy? कुछ भी नहीं है यार, आपका विटामिन सी की डिफिशियंसी हो गई। अगर वो डिफिशियंसी बच्चों में छः महीने से एक साल के किसी बच्चे में है तो उसका नाम मैं बोलूँगा इन्फेंटाइल Scurvy या फिर बार्लो सिंड्रोम, ठीक है। तो अगर बड़े में है तो Scurvy, एक साल से बड़े में है किसी में Scurvy. अगर एक साल छः महीने के बीच में बच्चे में है किसी में तो मैं ये बोलूँगा, ठीक है, बैडलॉस सिंड्रोम या फिर इन्फेंटाइल Scurvy. कैसे कैसे मैं करूँगा कैरेक्टराइज, देखो Vitamin C नहीं है, Vitamin C नहीं है, इसका मतलब जो आपका कोलेजन था, देखो जो आपका कोलेजन था जिसमें क्रॉस लिंकिंग Vitamin C की वजह से आ रही थी, अब वो नहीं आ पाएगी। इसका मतलब जो आपका कोलेजन ढंग से नहीं हो पा रहा, इसका मतलब आपके अंदर हीलिंग डिफेक्ट होगा, जिसके अंदर भी Vitamin C नहीं होगा उसकी बॉडी हील नहीं कर पाएगी, उसकी बॉडी के अंदर हीमो मतलब कि ब्लड लॉस होना लगेगा, कहीं से भी कोई ब्लड वेसल है वो ब्लीडिंग हो जाएगी हल्की सी, because collagen में क्या नहीं है, कोलेजन में क्या नहीं है बताओ, कोलेजन में आप बोलोगे क्रॉस लिंकिंग इतनी अच्छी नहीं है, ठीक है, तो आपका क्या होगा, ब्लड वेसल्स ईजिली ब्लीड कर रही हैं और वो हील भी ढंग से नहीं, जो वुंड होगा जो क्या बोल सकते हैं वो हील नहीं कर रहा, ठीक है, जो बोन है वो भी ढंग से ग्रो नहीं कर पा रही because of Vitamin C, क्योंकि Vitamin C कहीं ना कहीं क्रॉस लिंकिंग देता था बोन को भी स्ट्रांगनेस है ना, तो बोन भी क्या हो जाएंगी थोड़ी सी कमज़ोर, थोड़ी फ्लेक्सिबल, तो स्टर्नम क्या हो जाएगी, स्टर्नम भी आपकी कहीं ना कहीं क्या बोल सकते हैं डिप्रेस हो जाएगी, है ना, मतलब बोन वगैरह भी मुड़ना शुरू हो जाएंगी, ठीक है। तो पहली बात तो सिम्टम जो आते हैं, सिम्टम जो आते हैं वो एकदम से नहीं आते हैं। अगर हम तीन महीने तक बिल्कुल भी Vitamin C ना खाएं, एकदम एकदम सीवियर डिफिशियंसी जब आई तो Vitamin C तीन महीने तक बिल्कुल मत खाओ, तो सिम्टम आना शुरू हो जाएंगे Scurvy के, है ना, Scurvy के। तो जो मैंने लिखे हैं वो सिम्टम आना शुरू हो जाएंगे। ऐसे नहीं कि आपने एक दिन नहीं खाया, दो दिन नहीं खाया, नहीं, three months, at least three months के बाद सिम्टम आना शुरू होते हैं, ठीक है। हम्म, अब मैं क्या बोल रहा हूँ, वही ब्लीडिंग होगी। ब्लीडिंग क्यों होगी बताओ, क्यों ब्लीडिंग हो रही है? Because collagen ढंग से काम नहीं कर रहा, because collagen abnormal हो गया, because collagen में इंटर क्रॉस लिंकिंग नहीं है, ठीक है, इस वजह से ब्लीडिंग हो पा रही है। और हेयर एंड टीथ लॉस वही, क्योंकि है ना ब्लीडिंग गम्स, और यहाँ पे भी क्या होगा, स्वॉलन एंड पेनफुल गम्स, ठीक है, because वही सब कुछ रीज़न है, कोलेजन ढंग से नहीं हो पा रहा है, ठीक है। डिलेड वुंड हीलिंग क्यों भाई, सिंपल सी बात है ना, चोट लगी है उसे हील करना है, तो उसके लिए क्या चाहिए यार, कोलेजन थोड़ा फाइबर चाहिए ना, फाइबर क्यों नहीं है यहाँ पे, आपके क्रॉस लिंकिंग नहीं है, इस वजह से बोन में दिक्कत आना लगेगी, वीक है ना, बेंडिंग, और आपका अनीमिया। अनीमिया क्यों हो रहा है? Because आप देख रहे हो ब्लड लॉस हो रहा है, ब्लड लॉस हो रहा है, ठीक है, तो उससे एनीमिया भी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये Scurvy के कुछ फीचर्स थे, एक आध गूगल पे सर्च करना, पिक्चर वगैरह मिल जाएंगी, देख लेना। और इतना ही आपकी यूनिवर्सिटी में पूछा जाता है Vitamin C को लेके, तो इंपॉर्टेंट विटामिन था, आराम से पढ़ाया मैंने, ठीक है। पता नहीं मेरी आवाज़ आज कैसे जा रही होगी, because मेरी आवाज़ मेरे को खुद गूंजते समझ में आ रही है, तो थोड़ा कमरा खाली है ना अभी, ठीक है, इसको भी कुछ करते हैं अगले वीडियोज़ तक, ठीक है। चलिए ठीक है, समझ में आया होगा I hope आपको, ठीक है। चलो थैंक यू, बाय।